नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा बैग जो कि बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से बन जाता है। बहुत ज़्यादा इसमें तामझाम कटिंग की ज़रूरत नहीं है, बस एक सिंगल पीस से ये पूरा बैग बन जाता है और एक छोटा सा पीस पॉकेट के लिए लगता है। जैसा कि वीडियो में देख सकते हैं इसमें कितना जगह है और काफ़ी ये चौड़ा बना है। इसे मैंने साड़ी से बनाया है, आप इसे दुपट्टा या फिर किसी भी कपड़े से आप बना सकते हैं। लगभग एक मीटर कपड़ा इसमें लगेगा। तो आइए फटाफट शुरू करते हैं बनाना अपना ये प्यारा सा बैग। इसके लिए, इस बैग को बनाने के लिए मैंने ये जो मेरे साड़ी था जिसमें से मैंने कुर्ती बनाई थी उसमें से बचा हुआ है पल्लू वाला भाग, उससे ये बैग बना रही हूँ। तो इसका पूरा मेज़रमेंट देख लेते हैं। इस पल्लू की जो लंबाई है वो 48 इंच है और जो इसकी चौड़ाई है वो है 31 इंच। अब इस साड़ी के पल्लू और अस्तर और फोम इन तीनों को मिला के हमें क्विल्ट कर, करना है, तीनों को मिला के हमें सिल लेना है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको तीनों को मिला के आपस में सिल लिया है। तो नीचे ये अस्तर के लिए मैंने पैंट का कपड़ा इस्तेमाल किया है, आप कोई सा भी कपड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। बीच में ये हाफ इंच मोटा फोम लिया है और ऊपर ये साड़ी, और इसको ये इस तरह से देखिए मैंने स्क्वायर शेप में क्विल्ट किया है, तीनों को मिला के ये सिलाई कर दी है। अब इसका मेज़रमेंट देखते हैं कि अब इसका मेज़रमेंट कितना है। तो ये क्विल्ट करने के बाद 39 इंच ये लंबा है और जो इसकी चौड़ाई है वो 25 इंच है। अब इसको हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे कपड़े को, बीच से हमें इसको फोल्ड कर लेना है। अब ये साइड से हम 4 इंच पे निशान हमें लगा लेना है। अब ये ऊपर से भी हम 4 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। सेम इसी तरह से हम ये दूसरी साइड भी निशान लगा लेंगे और इसको हम काट लेंगे जहाँ से हमने निशान लगाया है। इसी तरह से दूसरी साइड भी हम काट लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब ऊपर की तरफ भी हमें निशान लगाना है। अब ये 3 इंच पे मैं निशान लगाऊंगी, दोनों तरफ से तीन तीन इंच यानी कि 3 इंच पे ये निशान हमें लगा लेना है। इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी निशान लगा लेंगे 3 इंच पे, और जहाँ से हमने निशान लगाया है वहाँ से इसको काट लेंगे।
चाहे तो आप इसको इस तरह से रख के भी काट सकते हैं। अब ये है पॉकेट हमारा, सामने की तरफ हम इसे लगाएंगे। इस तरह से हमें इसको लगाना है। ये पॉकेट का जो लंबाई है वो थर्टीन इंच है और चौड़ाई एट इंच है। ये पॉकेट में भी अस्तर और फोम लगा के मैंने क्विल्ट कर लिया है। अब इस पे हम ये जिप लगाएंगे। तो इस तरह से पॉकेट के ऊपर जिप को उल्टा रखेंगे, फिर इसको पलट के सीधी सिलाई लगा लेंगे और नीचे से ये जहाँ से हमने कटिंग की है वहाँ से लगभग दो उंगली ऊपर इस तरह से हम इसको सिलाई करेंगे। और एक जिप हम ऊपर की तरफ भी लगाना है हमें इसमें। तो पहले ये पॉकेट तैयार कर लेते हैं हम। तो ये कपड़े को सीधा रखना है और ये पॉकेट को उल्टा रख के इसको हम सिलाई करेंगे। अब इसको, ये जो जिप है इसको सीधा करके एक बार ऊपर से सिलाई चला लेंगे। अब इस पॉकेट को बैग में हमें जोड़ना है। तो ये जैसा कि मैंने बताया था, ये दोनों साइड से बराबर छोड़ते हुए ऊपर से ये दो उंगली ऊपर इस तरह से हम इसको सिलाई करेंगे। तो पहले पॉकेट को हम ये इस तरह से ऊपर की तरफ उल्टा रख के तब सिलेंगे। इसके बाद इसे हमें सिल के इसको पलट लेना है। अब ये देखिए इस तरह से इसको पलट के ऊपर से एक सिलाई चला लेंगे।
अब ये नीचे की तरफ ये हल्का सा इसको मोड़ लेंगे। अगर आप कोई चौड़ा लेस लगा रहे हैं तो इसको मोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर नीचे आपको लेस लगाना है तो, अगर आप लेस नहीं ऊपर नीचे लगाना चाहते हो इसके पॉकेट के ऊपर, तो इस तरह से इसको मोड़ के तब सिलाई करें। अब ये जो मेरे पास ये पतला सा लेस है, इसको मैं लगाऊंगी। आपके पास अगर चौड़ा है तो आप उसको भी लगा सकते हैं इसमें, और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप न लगाना चाहें तो नहीं भी लगा सकते हैं। लेकिन लगाने से ये देखिए जो पॉकेट के ऊपर की सिलाई है वो नहीं दिख रही। इस तरह से हम इसको पूरा एक किनारे से दूसरे किनारे तक इसको दो बार इस पर मशीन चला लेंगे। उसके बाद हम इसमें ये रनर डालेंगे। ये पॉकेट हमारा रेडी हो गया है और ये लेस भी लगा लिया है हमने। अब इस पे हमें बेल्ट लगाना है बैग में। तो ये दो पीस है और इसकी जो लंबाई है वो लगभग 53 इंच है। ये 53 इंच लंबा है और दो पीस है ये। आप अपने हिसाब से इसे छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं। अब इस बेल्ट को इस तरह से हमें पॉकेट के ऊपर रखना है और दूसरे को भी बिल्कुल बराबर में दूसरे साइड में बेल्ट को रखना है और इस पे हम कम से कम तीन से चार सिलाई कर लेंगे। और ये ऊपर से हम ये ये देखिए फोर इंच ऊपर से छोड़ के उसके बाद सिलाई करेंगे ये चारों तरफ से। तो फोर इंच पे आप निशान लगा लें, उसके बाद इस तरह से बेल्ट को फोल्ड कर लें और फिर इसके ऊपर सिलाई कर लें। ये पॉकेट और बेल्ट लग गया है। अब बस हमें इस बैग को जोड़ना है, ज्वाइंट करना है।
पहले ये ऊपर की तरफ भी हम इसमें जिप लगा लेंगे, उसके बाद बैग को जॉइंट करेंगे। तो ये जो जिप है उसको जैसे हमने पॉकेट में लगाया था बिल्कुल सेम इसी तरह से जिप को उल्टा रख के कपड़े के ऊपर कपड़े को सीधा रखना है और फिर इसको पूरा सिल लेना है। अब सेम जैसे पॉकेट में हम कितने किया था, ये ऊपर से ये एक आ, सिलाई चलानी है। अब ये जो बैग का दूसरा हिस्सा है दूसरी साइड का, उसमें भी हम इसको ये जिप को इस तरह से जोड़ लेंगे। अब इसको इस तरह से जो जिप है उसको बीच से खोल लेंगे ताकि दूसरी साइड पे भी हम ये प्रेस स्टिच, ये दाब सिलाई चला सकें।
अब ये हो गया। अब इसको सीधा करके दोनों साइड से हम रनर लगा लेंगे, एक इस तरह से तो दूसरी उल्टी साइड से लगानी है रनर को। अब इसको उल्टा कर लेंगे बैग को। अब पहले इसका जो साइड है, किनारा है, उसको हम सील लेंगे। ये दोनों साइड इस तरह से साइड एक किनारे से ये दूसरे नीचे तक इसको सिलाई करेंगे। इसी तरह से दूसरी साइड भी हम सिलेंगे। ये दोनों साइड हमने सील लिया है। अब हमें इस तरह से जो ये ऊपर वाला भाग है उसको ये देखिए बीच का और ये जो जिप जहाँ हमने लगाया है उसको दोनों को मिलाते हुए इस तरह से हम इसको सिलेंगे। इस तरह से सिल लेना है। दूसरी साइड भी बिल्कुल इसी तरह से हम सिलेंगे इसको।
ये ऊपर की तरफ दोनों साइड हमने इसको ज्वाइंट कर लिया है। अब इसी तरह से नीचे भी हमें सिलना है ये पकड़ के, तो ये इस तरह से मिला के इसको आपस में हम सिल लेंगे। इस तरह की कटिंग से बैग का शेप बहुत ही बढ़िया आता है। इस तरह से इसको भी सिलेंगे। ये बैग हमारा कंप्लीट हो गया है। अब अगर आप चाहें तो इस तरह से कोई भी पतली सी पट्टी या फिर कोई भी कपड़ा आपके पास रखा हो या लेस रखा हो, इस तरह से जहाँ जहाँ सिलाई किए हैं उसके ऊपर इसको इस तरह से सिल लें। तो इसके बाद क्या है, बैग हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा और बहुत ही परफेक्ट बैग बनेगा, बिल्कुल मार्केट जैसा। इस तरह से जहाँ जहाँ सिलाई है पूरे बैग में आप इस तरह से ये जो पाइपिंग लगा लें। बस इसी तरह से इसको सिल लेना है और फिर उसके बाद वापस इसको इस तरह से फोल्ड करके और फिर ये दूसरी तरफ भी सिलाई कर लेनी है। ये देखिए, ये बैग मेरा कंप्लीट हो गया है और ये सिलाई भी नहीं दिख रही है। बहुत ही खूबसूरत बैग बना है, बहुत ही शेप भी इसका बहुत परफेक्ट आया है। अब ये बैग मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ, इसमें कितना जगह है, कितना बड़ा है ये। बहुत ही प्यारा लग रहा है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.